हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे चैप्टर कॉन्सेप्ट ऑफ ज़ीरो। बच्चों, इससे पहले चैप्टर में हमने वन टू टेन तक नंबर्स पढ़े थे। अब हम ज़ीरो के बारे में समझेंगे कि ज़ीरो क्या होता है। बच्चों, अगर हम यहाँ पर फ़िश की काउंटिंग करें, जैसे कि वन टू थ्री, यहाँ पर थ्री फिशेज़ हैं। इसके बाद यहाँ पर वन टू टू फ़िश हैं। इसके बाद यहाँ पर वन फ़िश है। अब यहाँ पर कोई भी फ़िश नहीं है, एक भी फ़िश नहीं है। तो हम इसको क्या लिखेंगे बच्चों? इसका मतलब ज़ीरो। जब एक भी चीज़ नहीं होती है तो उसको हम ज़ीरो बोलते हैं। तो इसी तरह से इसमें कितनी फ़िश हैं? ज़ीरो। तो हम ज़ीरो को किस तरह से लिखते हैं बच्चों? ज़ीरो को हम इस तरह से ओवल सर्कल बनाते हैं। अब हम यहाँ पर ज़ीरो बनाने की प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस डॉटेड लाइन के ऊपर अगर हम आ, लिखेंगे तो ये ज़ीरो मतलब नथिंग, कुछ नहीं। ज़ीरो अगर किसी चीज़ की संख्या है, इसका मतलब कोई भी चीज़ नहीं है, उसको हम ज़ीरो बोलते हैं। तो ये था ज़ीरो के बारे में, आपको समझ में आया होगा कॉन्सेप्ट ज़ीरो का। Thank you.